नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं Ankit Avasthi. आप हैं मेरे साथ में आज के एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने के लिए। विषय है कि इन दिनों न्यूज़ में और विशेष रूप से आज और कल की न्यूज़ में तो प्रॉपर तरीके से एक बहुत ज़्यादा शब्द ट्रेंड कर रहा है और वो ये है कि पुतिन की बेटियां कौन हैं। असल में पुतिन की कितनी बेटियां हैं, कौन-कौन हैं, ये तमाम बातें अब तक आप शायद इतनी ज़्यादा जानकारी से नहीं जान पाए जितना आप वर्ल्ड के लीडर्स के बारे में जानते हैं। फिलहाल के लिए पुतिन की बेटियां सुर्खियों में हैं और जब से पुतिन की बेटियां सुर्खियों में हैं, लोगों के मन में तमाम प्रकार के कयास आ रहे हैं कि अल्टीमेटली अमेरिकी निशाने पर यह किस प्रकार से आई हैं। मैं सारी बातें आपको बताने का प्रयास करता हूं। जैसा कि आप सबको ऑलरेडी मालूम है कि यूक्रेन और रशिया के क्राइसिस के बीच में अमेरिका ने किसी भी प्रकार से अपना डायरेक्ट इंटरफेयर तो नहीं दिखाया, लेकिन जब जब उसको मौका मिला तब तब उसने यूक्रेन के मसले पर रूस के प्रतिबंधों को बहुत टाइट कर दिया। यानी कि एक प्रकार से ये समझिए कि फाइनेंशियली रूस दोबारा ना उठ पाए, ये तय करने के लिए उसने बहुत सारे प्रतिबंध लगा पाए, बहुत सारे प्रतिबंध लगाए। और इन्हीं प्रतिबंधों में नई सीरीज हाल ही में शुरू हुई और वो सीरीज शुरू हुई क्योंकि मैंने आपको आज से दो दिन पहले एक न्यूज़ पढ़ाई थी जिसमें था बूचा नरसंहार, यानी कि बूचा मसेकर। आपको याद होगा कि क्रीम जो अपना ये यूक्रेन है, यूक्रेन की राजधानी कीव और कीव से मात्र 35 किलोमीटर दूर एक शहर है जिसका नाम है पूजा। और इस बूचा के लिए मैंने आपको प्रॉपर एक वीडियो डाला हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पिन हुआ मिल जाएगा। इस बूचा नामक शहर के अंदर मास किलिंग हुई, ऐसी फुटेज और फोटोज निकल के आए। मुझे बहुत सारे लोगों के कमेंट्स इस प्रकार से भी आए इस सेशन के बाद में कि सर ये भी तो पॉसिबल है कि ये रशियन फोर्सेज ने ना किया हो, हो सकता है कि इस, इसने क्या बोलते हैं इसका जेलेंस्की जो है इन्होंने सिविलियंस से ये कहा हो कि वो हथियार लेकर के रशिया के खिलाफ लड़ें। ऐसी स्थिति में वो सिविलियंस हों जिनकी मतलब जब वो हथियार लेके लड़ाई लड़ रहे थे तब उनकी मौत हो गई हो, कुछ भी हो, लेकिन अल्टीमेटली जनता के सामने लाशें आई हैं और लाशें कुछ बोल नहीं पा रही हैं। ऐसी स्थिति में उसे एक तरह का मसेकर माना जा रहा है। इसके बाद में दुनिया बहुत ज़्यादा उद्विग्न हुई, यानी कि इस पर्टिकुलर बूचा नरसंहार पर हर तरह से रिएक्शंस दिए गए वर्ल्ड के, और उन वर्ल्ड के रिएक्शंस में अमेरिका ने एक और रिएक्शन दे दिया और वो ये है, उसने कहा कि हम अब उन पूरे प्रतिबंधों को लगाना चाहते हैं। कौन से प्रतिबंधों को? जिसमें कि पुतिन के परिवार के पास में जो संपत्ति है ना, हम उसके ऊपर भी प्रतिबंध लगाना चाहते हैं। यानी कि treasury sanctions Kremlin elites leaders oligarch and family for enabling Putin's war against Ukraine. अब ये क्या कहानी है जनाब? देखिए असल में क्या होता है, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी ने कहा, अब आप पूछेंगे सर इनके प्रभाव क्या पड़ जाएगा, इसने लगा भी दिया तो। देखिए बहुत प्रभाव पड़ता है क्योंकि ये सारी संपत्ति किसी एक देश में तो होती नहीं है। अब मान लीजिए कि पुतिन की संपत्ति अमेरिका में है, पुतिन की संपत्ति यूरोप में है, जहां जहां पर वो संपत्ति है वो जब्त कर ली जाएगी, आप यूं समझिए। अब आप पूछेंगे लिखा क्या है? <clears throat> देखिए, क्रेमलिन जिस प्रकार से व्हाइट हाउस अमेरिका को नॉमिनेट करता है, वैसे ही क्रेमलिन रूस के राष्ट्रपति भवन को कहते हैं। क्रेमलिन एलिट्स, क्रेमलिन के एलिट्स का मतलब है कि यहाँ के सबसे प्रतिष्ठित लोग, प्रतिष्ठित लोग। अब देखिए, क्रेमलिन के एलिट्स में तो ऑब्वियस सी बात है कि पुतिन तो आएंगे ही, लेकिन उनके परिवार के सदस्य भी आएंगे, है ना। लीडर्स, अब लीडर्स जैसे सर्गेई लावरोव, सर्गेई लावरोव जो कि यहाँ के विदेश मंत्री हैं, उनके परिवार की संपत्ति के ऊपर भी सैंक्शन लगा दिया गया। ऑलिगार्क्स, ऑलिगार्क्स का मतलब एक तरह से ये समझिए किसी देश के वो लोग जिनके पास में संपत्ति होती हो। जैसे अगर हम कहें तो आज ही एक लिस्ट पढ़ रहा था जिसमें बताया गया है कि भारत में लगभग 166 अरबपति लोग हो गए हैं। तो एक तरह से इतने लोग ऐसे हैं जिनके पास में भारत की संपत्ति है, यानी ऐसे लोग जो संपत्ति का संकेंद्रण रखे हुए हैं, है ना। और family for enabling Putin's war against Ukraine, और उन लोगों के ऊपर प्रतिबंध लगाया जाए जिन्होंने पुतिन को यूक्रेन पर आक्रमण करने के लिए मोटिवेट किया, ठीक है। अच्छा, तो ऐसी स्थिति में अब सवाल बना कि भाई अल्टीमेटली अमेरिका ने पुतिन की बेटियों को क्यों टारगेट किया? भाई ये तो समझ में आता है कि भाई उनको किया जाए, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पुतिन की बेटियों को क्यों टारगेट किया, ये कौन बताएगा? तो इसके बारे में अब थोड़ा सा हम आगे जानने का प्रयास करते हैं, क्योंकि बेटियों की संपत्ति और बेटियां बड़ी हैं, बेटी कौन-कौन है सबसे पहले तो चलिए मैं आपको इसी के बारे में जानकारी देता हूं। पुतिन की दो बेटियां हैं, इनमें से एक का नाम है कैटरीना और एक का नाम है मारिया। ये पुतिन की दोनों बेटियां बहुत ही कम पब्लिक लाइफ में देखी गई हैं। जैसे एक तस्वीर है वर्ष 2002 की, जिसमें पुतिन अपने परिवार के साथ देखे जा सकते हैं। आप देखें इस तस्वीर में, ये पुतिन की वाइफ हैं, ये उनकी दोनों बेटियां हैं, और इस तस्वीर में माँ और बेटियां अपनी पहचान जाहिर नहीं होने दे रही हैं, यानी कि ये नहीं पता चल पा रहा है कि ये तीनों हैं कौन। हालांकि एक बार एक तस्वीर इस तरह की सामने आई जब पुतिन वोट देने जा रहे थे अपने राष्ट्रपति चुनाव में, तो उनकी वाइफ और उनकी बेटियां उनके साथ चलती हुई नजर आई थी। ये बहुत रेयर ऑफ द रेयर तस्वीरें हैं जिसमें पुतिन का परिवार मीडिया में दिखाई दिया। अच्छा, अब आप जानना चाहेंगे कि एक बात बताइए सर कि पुतिन की बेटियां मतलब किस प्रकार से नॉन है, क्या मतलब उनको लेकर के कहा जा रहा है, क्या पारिवारिक स्टेटस है पुतिन का, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जानिए। देखिए, पुतिन जो है ना, इनकी बड़ी बेटी जो है उनका नाम मारिया है और उनका इसी मार्च में 36 साल उम्र है इनकी, और इनका हाल ही में तलाक हुआ है। असल में आपने शुरुआत में अगर देखा हो तो जब कोरोना की वैक्सीन आई थी ना, स्पुतनिक वी, है ना, उस समय पर अपन ने बताया था कि पुतिन ने अपनी बेटी को वैक्सीन लगवाई थी, अगर याद हो, लोगों को यह विश्वास दिलाने के लिए कि वैक्सीन सेफ है। अब आप पूछेंगे तो इससे क्या फर्क पड़ता है, अभी बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा और छोटी बेटी के बारे में भी जान लीजिए। इनकी छोटी बेटी जो है ना, उनका नाम जो है, उनका नाम कैटरीना, दूसरी का नाम है मारिया। अब इनके साथ में क्या है, मारिया के साथ में मैं आपको वो भी बताना चाहूँगा। असल में इनके पास में <clears throat> बहुत सारी संपत्ति है। देखिए मतलब दो बेटियां हैं, एक का नाम मारिया है और छोटी का नाम कैटरीना है, माफ़ी चाहूँगा, छोटी का नाम कैटरीना है। और इन दोनों के पास में ये उनतीस साल की थी जब इन्होंने 2015 में रूस के क्रिस शामलोवी के साथ में शादी की थी। अनुमान लगाया जाता है कि इनके पास पंद्रह हजार करोड़ की संपत्ति है और इनके जो पति हैं ना शामलोवी, वो रशियन बैंक में शेयर होल्डर हैं, मतलब रशिया की जो बैंक है उसके अंदर शेयर होल्डर हैं। अब देखिए दोनों बेटियां और इनके बारे में जो ये है ना छत्तीस साल की जो मारिया हैं, ये एंडोक्रोनोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर रिसर्चर के रूप में काम करती हैं। लेकिन पता चला कि इनको क्रेमलिन की तरफ से यानी कि राष्ट्रपति भवन की तरफ से बहुत सारा फंड दिया गया इनकी रिसर्च के लिए। तो एक प्रकार से कहा जाता है कि पुतिन जो है ना वो सारा की सारा फंड असल में इनके माध्यम से लेते हैं, ठीक है ना। पुतिन की डॉटर कैटरीना और मतलब वो टेक एग्जीक्यूटिव हैं और वो इसी के माध्यम से पुतिन जो है ना वो अपनी बेटियों के अकाउंट में पैसा डालकर रखते हैं। अच्छा, अब एक और चीज़ आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, यहाँ पर इतनी ही स्टोरी नहीं है, एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर एडिशनली बताना चाहूँगा कि ये जो पुतिन की वाइफ है ना, इनकी वाइफ के साथ भी इनका तलाक हो चुका है। किनका? पुतिन का। तलाक क्या, असल में ये दोनों सेपरेट हो गए हैं। पुतिन की शादी 1983 में हुई थी जब पुतिन यहाँ की जो खुफिया एजेंसी है उसके अंदर एक मतलब एजेंट के रूप में काम करते थे। तब इनकी जो वाइफ है ये वहाँ पर फ्लाइट अटेंडेंट यानी कि एयर होस्टेस के रूप में काम करती थी। दोनों के बीच में प्यार चला, दोनों के बीच की शादी लंबी नहीं चल पाई, हालांकि तुलनात्मक रूप से काफ़ी लोगों की तो ज़्यादा ही चली, क्योंकि इनकी शादी जो है वो तीस मतलब तीस पैंतीस साल चलने के बाद में अलग हो गई। रिसेंटली 2016 के बाद से इनके सेपरेशन की बातें सुनने में आती हैं कि ये दोनों फिलहाल एक दूसरे से अलग रहते हैं। पुतिन जो है वो पूरी तरह से राष्ट्र को समर्पित होकर काम कर रहे हैं। अब आप जानना चाहेंगे कि अल्टीमेटली इन सब बातों का लेना देना क्या है। लेना देना इस प्रकार से है कि अब परिवारजनों की संपत्ति टारगेट की जा रही है। इसका मतलब इसका मतलब यह है कि अमेरिका सर्गेई लावरोव, पुतिन, उनके परिवारों की संपत्ति को जो टारगेट कर रहा है, इससे मतलब जितने भी एरिया में इनके पास में धन है वो धन धन पूरी की तरह से जमा कर लिया जाएगा, उसको किसी भी प्रकार से लोगों तक यूजफुल नहीं बनने दिया जाएगा। एक इंपॉर्टेंट बात और निकल के आई, अलेक्स नवेल्नी का नाम याद होगा, जिसको कि कहा जाता है पुतिन ने जहर देके मरवाने की कोशिश की थी। उसका दावा है कि इनके पास में ब्लैक सी के अंदर महल है, पुतिन के पास ब्लैक सी में, ब्लैक सी समझ रहे हैं आप, वही वाला जो क्रीमिया के जस्ट साउथ में है, है ना। तो आपने उसके अंदर महल बना रखा है, ऐसा दावा है। हालांकि क्रेमलिन के स्पोक पर्सन दिमित्री पेशकोव का कहना है कि पुतिन के पास में उनकी जो ऑथराइज्ड संपत्ति जो उन्होंने अनाउंस कर रखी है उसके पास में कोई और संपत्ति नहीं है। लेकिन अमेरिका का कहना है कि अगर कोई संपत्ति नहीं है तो दुनिया भर की सारी संपत्ति या तो सबके सामने उजागर हो जाए या फिर हम लोगों को पैसा देंगे जो ये बताए कि पुतिन के पास कितना धन है। यानी कि अमेरिका ने तो पाँच डॉलर, पाँच मिलियन डॉलर इंफॉर्मेशन देने के लिए अनाउंस कर दिया है कि भाई किसी को अगर पता चले कि रशिया के ऑलिगार्क्स यानी कि जो पैसे वाले लोग हैं उनकी याच कहाँ खड़ी है, उनके बंगले कहाँ हैं, उनकी संपत्ति कहाँ है, वो बताओ और पैसे ले जाओ। कहने का मतलब ये है कि वो संपत्ति को उजागर करवाना चाहता है अमेरिका। हालांकि देखिए ये जिस प्रकार का गेम चल रहा है इसमें कुल तरह से रशिया को समृद्धि के आधार पर यानी कि धन के आधार पर नीचे दिखाने का प्रयास चल रहा है। अमेरिका और उसके सहयोगी देशों के द्वारा रशिया पर जो पाबंदियां लगाई गई हैं वो आपके सामने हैं। Japan, Australia, United States, Canada, European countries, Germany, UK जो है ना, इन सब ने इस समय रशिया पर पाबंदी लगाई हुई है। लेकिन अगर पाबंदियों की अगर मैं बात करूं तो यूरोपियन यूनियन ने 70% जो रशिया का बैंकिंग मार्केट है उसको टारगेट कर दिया है। इसी प्रकार से कनाडा ने अट्ठावन इंडिविजुअल्स जो है ना रशियंस, उनको जब्त कर लिया है या फिर समझिए उनको आउट कर दिया है, संपत्ति को कुर्क कर लिया है। अमेरिका ने भी इसी प्रकार से मेजर जो कंपनीज हैं रशियंस उनको ब्लैकलिस्ट कर दिया है। ऐसे ही यूके ने भी असेट्स जो है वो फ्रीज कर लिए हैं। ऑस्ट्रेलिया ने भी ऐसे ही इनके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को बैन कर दिया है। New Zealand, Taiwan, Japan, South Korea, है ना, ये सारे के सारे वो प्रमुख क्षेत्र हैं जो कि इस समय रशिया के विरोधी हो रखे हैं। मज़ेदार बात सुनिए, ये पूरा की पूरा है दक्षिण अमेरिका, ये है अफ्रीका, पूरा बचा हुआ सेंट्रल एशिया, इंडिया और ये सारे के सारे गल्फ कंट्रीज, इनकी तरफ से रशिया के खिलाफ कोई भी हार्श स्टेप या फिर स्टेटमेंट नहीं आया है। इसका मतलब यह है कि दुनिया बटी हुई है और इस समय अमेरिका का जो प्रभाव है वो तुलनात्मक रूप से कम दिखाई दे रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको ये जानकारी समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Unacademy पर पढ़ने के लिए मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज़ करें। किसी भी प्रकार के सब्सक्रिप्शन के लिए और जानकारी के लिए आप हमारे Telegram channel Ankit Awasthi sir पर कॉन्टैक्ट में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Unacademy की प्रीलिम्स और सीसेट की टेस्ट सीरीज बहुत ही नॉमिनल दाव पर उपलब्ध हैं। हमारी पर्सनल जो मेंटरशिप के साथ में यूपीएससी की तैयारी होती है उसे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ही नॉमिनल कीमतों पर उपलब्ध है और आप इसे ईजी ईएमआई के रूप में भी उपलब्ध कर सकते हैं। मात्र सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में मिलता है। हमारे कोर्सेज के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडिया के टॉप बेस्ट एडुकेटर्स Unacademy पर हैं। क्लासेस की रेटिंग लर्नर्स की 4.4 है आउट ऑफ 5। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे यहाँ पर पूरी तरह से प्रिंटेड कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स आपको दिए जा रहे हैं, 20,000 से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दिए जा रहे हैं, लाइव मेंटरशिप आपको दी जा रही है। ये सारी चीज़ें आपको हमारे कोर्सेज के साथ उपलब्ध होती हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें।